नमस्कार साथियों, आपके अपने चैनल knowledgebank में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे आप सभी साथियों? आपको पता है कि hssc हरियाणा पुलिस का टेस्ट जो है नज़दीक आने वाला है, आ ही चुका है नज़दीक, जिसका समय बहुत ही कम बचा हुआ है और आप उसकी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। आप उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके बीच में आपको प्रैक्टिस सेट की भी ज़रूरत पड़ती है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हम ये डेली एक प्रैक्टिस सेट लेके आएँगे जो लगभग 50 से 60 क्वेश्चन का एक प्रैक्टिस सेट रहेगा। तो आप उसमें प्रैक्टिस कीजिए और अपना आईक्यू लेवल और आपका कहाँ तक आपकी प्रिपरेशन हुई है उस सबको चेक कर लीजिए। तो आइए आज का टेस्ट हम स्टार्ट करते हैं और आप आंसर दे दीजिए कि कौन सा सही है कौन सा नहीं है। ये, ये जो है आप, आपको मैं दिखा देता हूँ, ये 60 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट है। तो आज के इसमें फर्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। आपका आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा खिलाड़ी हरियाणा से संबंधित नहीं है? क्वेश्चन नंबर आपका जो फर्स्ट है, इसमें से आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, विजेंद्र सिंह, सुशील कुमार, कपिल देव और फोर्थ है अभिनव बिंद्रा। तो इनमें से कौन सा सही है, आप आंसर बताइए। इसका जो आंसर है वो है डी, अभिनव बिंद्रा हरियाणा से नहीं है। ये इन्होंने संन्यास भी ले लिया है, ये शूटर थे देहरादून से, तो ये हरियाणा से नहीं है। सेकंड क्वेश्चन, हांसी और तरारी किला 12वीं शताब्दी में किस शासक ने बनवाया था? ठीक है, तो ये जो सेकंड क्वेश्चन है आपका, हांसी और तरारी किला 12वीं शताब्दी में किस शासक ने बनवाया था? तो आप इसका आंसर बताइए कि हांसी का और तरारी का किला जो है वो किसने बनवाया था? तो इसका आंसर है पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान ने ये दोनों बनवाए थे। हरियाणा के किस भाग में शिवालिक पर्वत श्रेणियाँ स्थित हैं? हरियाणा के किस भाग में? तो देखिए, जो आपका जो शिवालिक की जो पहाड़ियाँ हैं वो किस भाग में हैं? वो हैं आपकी जो आपका पंचकुला वाला जो पार्ट है उधर, ठीक है, उत्तर पश्चिम की ओर, ठीक है, उत्तर पश्चिम की ओर, जहाँ अम्बाला की जो तहसील लगती है उधर। तो इसका आंसर आएगा ए, उत्तर पश्चिम में।
शिवालिक की अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, शिवालिक की पहाड़ियों से हरियाणा प्रदेश की कौन सी नदी निकलती है? शिवालिक की पहाड़ियों से हरियाणा प्रदेश की जो है कौन सी नदी निकलती है? ये आपकी घग्गर, मारकंडा, टांगरी या फिर ये सभी। क्वेश्चन नंबर चार है, इसमें कौन सा ऑप्शन आएगा? इसमें आएगा आपका ये सभी। महमूद गजनवी ने, क्वेश्चन नंबर पाँच है, महमूद गजनवी ने थानेसर पर कब आक्रमण किया था? महमूद गजनवी ने बहुत बार आक्रमण किया था भारत पर, लेकिन पहले कब आक्रमण किया था? एक हज़ार चौदह ईस्वी में जो आक्रमण किया था उन्होंने, वो एक हज़ार चौदह ईस्वी में महमूद गजनवी ने आक्रमण किया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के स्वतंत्र होने के पश्चात भी हरियाणा किस भारतीय प्रांत का भाग था? जो बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये आपका। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुआ था, ठीक है, तो किस प्रांत का, भारतीय प्रांत का भाग था? इसका आपका आंसर आएगा बी, पंजाब। पंजाब का हिस्सा था और पंजाब से अलग होकर के एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा बना था। भी नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में सीता माता का प्रसिद्ध और पुराना मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए, सीता माता का जो प्रसिद्ध मंदिर है वो आपका है, यदि गुड़गांव आता है तो शीतला माता मंदिर है, और यहाँ पर माता का मंदिर नहीं है आपका। सीता माता का मंदिर वो जो है वो है हिसार में प्रसिद्ध और पुराना मंदिर, ठीक है। यदि सीता माई का मंदिर पूछते हैं, सीता माई का मंदिर, ठीक है, है वही माता और माई, लेकिन लगा हुआ माई है। और सीता माई का मंदिर हम ढूंढते हैं तो वो मिलता है आपका करनाल, करनाल में। ऐसा माना जाता है कि करनाल में यहाँ जो सीता माई का मंदिर है, यहाँ पर माता सीता का जो धरती माता ने निगल लिया था उनको, जब उनकी परीक्षा, पवित्रता की परीक्षा देने का समय आया था तब। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एट, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्तियाँ कौन करता है? तो आपका ये जो क्वेश्चन है, राज्य लोक सेवा आयोग, एक तो होता है संघ लोक सेवा आयोग, ये राज्य लोक सेवा आयोग। तो राज्य लोक सेवा आयोग के जो सदस्य हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? उनकी नियुक्ति आपके करते हैं राज्यपाल। बी ऑप्शन इसका सही है। क्वेश्चन नंबर नौ, खालिस्तान के बन संतौर वन में एक हाथी पुनर्वास एवं अनुसंधान केंद्र स्थापित किया जा रहा है। ये कह रहा है कि इनमें से कोई जिला है वहाँ पर बन संतौर वन है, इन जिलों में से बन संतौर वन है। यहाँ ये क्वेश्चन दो बन रहे हैं इधर, एक तो बन संतौर वन में हाथी पुनर्वास केंद्र एवं अनुसंधान केंद्र, और यदि आपसे पूछा भी जा सकता है कि किस जिलों में, किस जिले में बन संतौर वन स्थापित है। दो क्वेश्चन इधर से इस क्वेश्चन से बन रहे हैं आपके। तो किस ज़िले में है आपका, आपको वो बताना है कि वो किस ज़िले में है बन संतौर वन, वो है आपका बी, यमुनानगर में बन संतौर वन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में पुरुषों द्वारा पहनी जाने वाली टोपी कहलाती है। हरियाणा में जो पुरुषों द्वारा टोपी पहनी जाती है उसको क्या कहते हैं? वो है आपकी खंडका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नियम एक सौ चौंतीस ए के संबंध में क्या सही है? हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। एक सौ चौंतीस ए नियम आपको पता है कि ये जो शिक्षा प्राइवेट स्कूल में एडमिशन से रिगार्डिंग था, ठीक है, शिक्षा से जुड़ा हुआ गरीब छात्रों की, तो उसमें क्या है? तो यह इनमें से कौन से जो है आपको दो, एक तो दिया गया है एक नंबर पर यह गरीब छात्रों की फ़ीस जो स्कूली फ़ीस है उससे संबंधित है, इसे राज्य उच्च न्यायालय ने वैध ठहराया है। अब आपको बताना केवल ए से एक सही है, केवल दो सही हैं या दोनों सही हैं या इनमें से कोई नहीं है। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो ये आपका जो है ये एक भी सही है और दो भी सही है, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही है, क्योंकि ये गरीब छात्रों की जो स्कूली फीस है उससे संबंधित है और दूसरा राज्य उच्च न्यायालय ने भी इसे सही ठहराया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में सॉरी निम्न में से हरियाणा का लोक नृत्य प्राचीनतम है। ये जो नीचे आपके नृत्य दिए गए हैं इनमें से सबसे सबसे प्राचीनतम पुराना नृत्य आपको बताना है कौन सा है। पुराना नृत्य है आपका सांग। सांग आपका सबसे पुराना नृत्य है और ये नृत्य आपको पता होगा खोड़िया कब किया जाता है, घूमर किया कब किया जाता है और धमाल कहाँ पर होता है और कब होता है। ठीक है, खोड़िया विवाह के लड़के की बारात जाने के बाद किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, छोटू राम से जुड़ा हुआ सर छोटू राम से चौधरी छोटू राम एक थे, एक क्या थे चौधरी छोटू राम? किसान नेता थे, कवि थे, स्वतंत्र सेनानी थे या खिलाड़ी थे, क्या थे? तो इससे आपको बताना है कि वो किस से जुड़े हुए थे, किस प्रकार के इंसान थे, किस तो आप आंसर बताइए। इसका आंसर है ए, वे एक किसान नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश। क्वेश्चन नंबर चौदह है, इसका बताइए। इसका है न्यायमूर्ति रामलाल। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हरियाणा की प्रसिद्ध बड़खल झील का निर्माण कब किया गया? ये आप बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हरियाणा की जो प्रसिद्ध बड़खल झील है उसका निर्माण कब किया गया है? उसका निर्माण किया गया था आपका 1947 में, उन्नीस सौ सैंतालीस में। आप यदि पहली बार चैनल पर आए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए आप, जिससे बेनिफिट सभी को हो और आपके अपने जो साथी हैं उनको भी। अगला क्वेश्चन है, मोहर सिंह स्टेडियम या मयूर स्टेडियम, जिसको जाना जाता है मयूर स्टेडियम के नाम से, हरियाणा के किस ज़िले में स्थित है? मयूर स्टेडियम आपको बताना है या फिर मोहर सिंह स्टेडियम आपको बताना है। इसमें भी दो क्वेश्चन बन, बनते हैं। ये भी पूछ सकता है कि मोहर सिंह, जो आपका मोहर सिंह स्टेडियम है उसको और किस नाम से जाना जाता है, या फिर मयूर स्टेडियम को किस नाम से जाना जाता है, और ये तो पूछ ही सकता है कि कहाँ पर स्थित है। ये आपका मयूर स्टेडियम है फरीदाबाद में, इसका ऑप्शन ए सही है। हरियाणा का रेवाड़ी जिला भारत में निम्न में से किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? आपको बताना है हरियाणा का जो रेवाड़ी जिला है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? पीतल के बर्तन का उद्योग के लिए, या टीला जूती उद्योग के लिए, या हीरो होंडा मोटरसाइकिल के लिए, उपयुक्त सभी। आपको ये बताना है, कंफ्यूज वाला है जिसने पढ़ा होगा। तो ये आपका ऑप्शन ए है, पीतल के बर्तनों के उद्योग का हरियाणा हरियाणा का जो रेवाड़ी जिला है उसमें बहुत बड़ा उद्योग है और उसके लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, गन्ना उत्पादन में जिलों को घटते क्रम में बताइए। आपका ऑप्शन ए दे रखा है आपका यमुनानगर, बी है अम्बाला, सी तीन नंबर पे करनाल, चार पर सोनीपत। तो आपको इन चारों में से घटते क्रम में बताना है कि सबसे ज़्यादा गन्ना कहाँ होता है, दूसरे नंबर पर कहाँ, तीसरे नंबर पर कहाँ। ठीक है, तो आपका क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, इसका देखिए सबसे ज़्यादा होता है आपका यमुनानगर में, दूसरे नंबर पर होता है करनाल में, फिर होता है आपका अम्बाला में, और फिर होता है सोनीपत में। तो ऑप्शन डी सही है।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस, औदिच्य ब्राह्मण समाचार पत्र कहाँ से प्राप्त प्रकाशित हुआ? औदिच्य ब्राह्मण समाचार पत्र आपका कहाँ से प्रकाशित हुआ है? तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपको बताना है कि कहाँ से औदिच्य ब्राह्मण समाचार पत्र आपका जो है करनाल से प्रकाशित होता है। हॉकी में जानी मानी हस्ती ममता खरब का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? हॉकी में जो ममता खरब हैं वो कहाँ से हैं? वो हैं आपकी रोहतक जिले से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपकी बेटी हमारी बेटी की योजना की शुरुआत कब हुई? आपकी बेटी हमारी बेटी की जो योजना है वो उसकी शुरुआत कब हुई थी? वो हुई थी आपकी आठ मार्च 2015 को। ठीक है। अगला है, ह्यून सांग का जन्म कब हुआ? ह्यून सांग का जन्म आपका हुआ था 500 ईस्वी पूर्व 500 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंबाला स्थित सेंट पॉल का गिरजाघर स्थापत्य कला की कौन सी शैली में निर्मित है? क्वेश्चन नंबर तेईस का आपको आंसर देना है कि जो अंबाला का जो सेंट पॉल है वो गिरजाघर किस स्थापत्य कला की कौन सी कला से वो निर्मित है? वो है आपका अर्ध गोथिक शैली। ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरोवर के निर्माण से संबंधित जानकारी देने वाला खरोष्ठी लिपि का अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुआ? सरोवर के निर्माण की से संबंधित की सरोवर की निर्माण हुई है और वो खरोष्ठी लिपि में है अभिलेख, तो अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? वो अभिलेख आपका हुआ है करनाल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र के निकट महाभारत स्थल के विकास की विस्तृत परियोजना के लिए करोड़ रुपए दिए गए हैं। कितने करोड़ रुपए दिए गए हैं? जो महाभारत स्थल का विस्तृत विकास होगा उसके लिए उसके लिए आपके दिए गए हैं, आप बताओ, निन्यानवे करोड़ रुपए। उसके लिए आपके दिए गए हैं निन्यानवे करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहला जल विद्युत शक्ति संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? भारत में पहला जल विद्युत शक्ति संयंत्र, देखिए विद्युत शक्ति संयंत्र हो सकता है लेकिन जल विद्युत शक्ति संयंत्र है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। जल विद्युत शक्ति संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? यह आपका किया गया है शिव समुद्रम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन बुनियादी ढांचे के क्षेत्र में शामिल नहीं है?
बुनियादी ढांचे के क्षेत्र हैं, उनमें कौन सा शामिल नहीं है? विद्युत उत्पादन, खाद्य पदार्थों के निर्माण, खाद्य उत्पादन या एयरपोर्ट का विस्तार, जो बुनियादी हमारी ज़रूरतें बुनियादी ढांचे के क्षेत्र में। तो बताइए आप, खाद्य उत्पादन। निर्बाध निर्बाध वैश्विक कवरेज के लिए आवश्यक भूस्थिर उपग्रहों की न्यूनतम संख्या क्या है? निर्बाध वैश्विक कवरेज के लिए जो भूस्थिर उपग्रह हैं, उनकी संख्या बताइए कितनी है कम से कम। भूस्थिर उपग्रह के लिए हैं तीन, ऑप्शन ए। कार्बन की परमाणु संख्या छः, कार्बन की परमाणु संख्या छः और परमाणु भार बारह है तो कार्बन के केंद्रक में कितने प्रोटीन हैं? केंद्र में होंगे प्रोटीन छः, प्रोटॉन, सॉरी प्रोटीन नहीं, प्रोटॉन है, कितने प्रोटॉन होंगे? छः प्रोटॉन होंगे। निम्न में कौन चाय पत्तियों के प्रसंस्करण के लिए के महत्वपूर्ण कदमों में से नहीं है? चाय की पत्तियों का प्रसंस्करण करने के लिए जो उनमें से कदम उठाए जाते हैं उनको सुखाने के लिए या जो भी उनके प्रसंस्करण उनको यूज के लिए जो किया जाता है, उनमें कौन सा महत्वपूर्ण नहीं है? तो आपका ये जो ऑप्शन है यह है तोड़ना। मानव हृदय में कक्षीय की संख्या कितनी है? मानव हृदय में कक्ष जो हैं आपकी वो कितने कक्ष हैं? वो हैं आपके चार, चार कक्ष हैं। कार्ल मार्क्स की किताब दास कैपिटल कब प्रकाशित हुई थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दास कैपिटल कार्ल मार्क्स की किताब कब प्रकाशित हुई थी? ये हुई थी आपकी अट्ठारह सौ सड़सठ में, ऑप्शन सी अठारह सौ सड़सठ। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? W H O World Health Organization का हेड ऑफिस कहाँ पर स्थित है? वो है आपका जेनेवा में, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सुमेलित नहीं है? जीव मिल्खा सिंह फुटबॉल से रिलेटेड हैं, सानिया मिर्जा टेनिस से रिलेटेड है, साइना नेहवाल बैडमिंटन से, विश्वनाथ आनंद विश्वनाथन आनंद जो है आपके शतरंज से रिलेटेड हैं। किस कौन सा नहीं है? तो जो आपका पहला ऑप्शन है मिल्खा सिंह, वो आपके दौड़ से, रेस से जुड़े हुए हैं, तो ये सुमेलित नहीं है। पौधों में प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस उत्पन्न होती है? प्रकाश संश्लेषण होता है तो कौन सी गैस उत्पन्न होती है?
जब आपका प्रकाश संश्लेषण होता है तो आप बताइए कार्बन डाइऑक्साइड होती है या नाइट्रोजन होती है, ऑक्सीजन होती है, हाइड्रोजन होती है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान पौधे ऑक्सीजन गैस को उत्सर्जित करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को लेते हैं, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस के द्वारा वो भोजन बनाते हैं और उससे फिर ऑक्सीजन गैस को रिलीज करते हैं। फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन गैस उत्पन्न होती है। निम्न में से कौन सी गैस फुटबॉल ब्लेडर से बहुत जल्दी बाहर आ जाती है? फुटबॉल का जो ब्लेडर होता है उसमें कौन सी गैस, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि फुटबॉल गैस में, फुटबॉल के जो उसमें कौन सी गैस भरी जाती है, ठीक है, इसका आपका होगा एच टू, ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिना किसी भौतिक संपर्क के एक दूरी से एक वस्तु के बारे में जानकारी इकट्ठा करने की तकनीक को क्या कहा जाता है? भौतिक भौतिक संपर्क के बिना एक दूरी से जो है वस्तु के बारे में जानकारी इकट्ठा करने की वाली जो तकनीक है उसको क्या कहते हैं? इसका आपका ऑप्शन रहेगा दूरस्थ संवेदन, ऑप्शन ए, कि दूर से जो संवेदन हम कर लेते हैं उसको। मानव शरीर के किस अंग में सबसे ज़्यादा हड्डियों की संख्या होती है? मानव का जो शरीर है उसमें सबसे ज़्यादा हड्डियाँ होती हैं, तो कौन सा अंग है? वो है आपका हाथ, ठीक है, हाथ में सबसे ज़्यादा हड्डियाँ होती हैं क्योंकि बहुत सारी उंगलियों के ज्वाइंट्स, अंगूठे के और उधर हथेली के भी काफ़ी सारे हैं, तो हाथ में बहुत सारी हड्डियाँ होती हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में उन फसलों के उन फसलों के मौसम का नाम बताइए जो मई जून के मौसम में चावल और मोटे अनाज जैसी प्रमुख फसलों के साथ आती हैं। मई जून में के मौसम में जो फसलें आती हैं उनको क्या बोलते हैं? मोटे अनाज जैसी प्रमुख फसलों के साथ आती हैं, उनको आपका बोलते हैं जायद फसलें, ठीक है। खरीफ की फसलें आपकी जो गर्मी की मौसम, गर्मी के मौसम में जो उगाई जाती हैं। रबी की फसलें जो आपके अभी जो उगाई गई हैं, ठीक है, तो जो गर्मियों के मौसम के साथ जो मोटे अनाज के साथ जो आती हैं उनको जायद फसलें बोलते हैं। जैसे हरा चारा, बरसम, ठीक है, ये जो उसके साथ हम एक फसल लेने के बाद जो थोड़ा समय मिलता है उसमें जो उगा लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है चालीस, निम्नलिखित में से कौन सा प्रस्ताव केंद्रीय बजट से संबंधित है? कौन सा प्रस्ताव है जो केंद्रीय बजट से संबंधित है? स्थन स्थगन काल, अपेक्ष, कटौती प्रस्ताव। तो जो केंद्रीय बजट से संबंधित है वो है कटौती प्रस्ताव। तीसरा प्रो कबड्डी की विजेता कौन है? तीसरी जो प्रो कबड्डी हुई है उसके विजेता सी, तीसरी जो वो है पटना पायरेट्स। पटना पायरेट्स तीसरी प्रो कबड्डी के विजेता हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस, थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? बयालीस में थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? थॉमस कप आपका बैडमिंटन से संबंधित है। थॉमस कप बैडमिंटन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है फोर्टी थ्री, एड्स उत्पादक वायरस किस वर्ष पृथक हुई? एड्स जिस वायरस से होती है उसका जो किस वर्ष पता चला था आपका, वो आपको पता चला था, पृथक हुई थी उन्नीस सौ तिरासी में, सन उन्नीस सौ तिरासी में। Question number forty four, driving करते समय पुलिस नशे की परीक्षण के लिए किस चीज़ का प्रयोग करता है? जो ड्राइविंग करते हैं और पुलिस को ये लगता है कि ये नशा किया हुआ है, तो उस समय कौन सा ऐसी चीज़ है जिसको यूज करके पुलिस ये पता कर लेती है कि उन्होंने नशा कर रखा है। तो अब इसमें बताइए, पोटेशियम डाई डाइक्रोमेटिक सल्फ्यूरिक अम्ल या पोटेशियम परमांगनेट सल्फ्यूरिक अम्ल, टर्मरिक ऑन फिल्टर पेपर या सिल्वर पेपर पर सिलिका जेल कोटेड। तो ये आपका ऑप्शन रहेगा ए पोटेशियम डाइक्रोमेट, ठीक है, सल्फ्यूरिक अम्ल का यूज करते हैं। कॉपर को किसके द्वारा शुद्ध किया जाता है? कॉपर जो है आपका उसको किसके द्वारा शुद्ध किया जाता है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, रोस्टिंग के द्वारा या ऑक्सीडेशन के द्वारा या इलेक्ट्रोलाइसिस या जोन रिफाइनिंग। फोर्टी फाइव में आपका आएगा रोस्टिंग के द्वारा जो है कॉपर को शुद्ध किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊपर से देखने पर, ऊपर से देखने पर पानी की टंकी किस वजह से कम गहरी लगती है? हम जब ऊपर से देखते हैं पानी की टंकी में तो वह हमें कम गहरी लगती है, और जब कोई सिक्का हम उसकी तली पर डाल देते हैं या कोई वस्तु हम डाल देते हैं तो भी हमें वो ऊपर उभरी हुई दिखाई देती है। तो वो ऐसा क्यों होता है? वो प्रकाश का सीधा प्रचार या प्रतिबिंब, कुल आंतरिक प्रतिबिंब या फिर अपवर्तन। इसका ऑप्शन आएगा अपवर्तन। आपका ऑप्शन डी सही है, अपवर्तन की वजह से जो ऊपर दिखाई देती है। भारत के किस राज्य में प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है?
आपको ये बताना है भारत के किस राज्य में प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? वो है आपका बिहार। बिहार में प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है। कोई शरीर गर्मी में अधिकांशतः अवशोषित कर लेती है, जब वो कोई शरीर, कोई चीज़ वो गर्मी में अवशोषित कर लेती है, गर्मी को शरीर जो है गर्मी को अवशोषित कर लेती है। क्या होती है वो? और गर्मी को अवशोषित कर लेती है तो काली और कठोर होती है या काली और चिकनी होती है। कोई चीज़ शरीर से मतलब है कोई भी वस्तु, ठीक है, कोई भी वस्तु है वो गर्मी को, कोई भी बॉडी है वो गर्मी को अवशोषित कर लेती है, सोख लेती है। तो कब सोख लेती है? जब वो सफ़ेद और चिकनी होती है, सफ़ेद और कठोर होती है, या फिर काली और चिकनी होती है, या फिर काली और कठोर होती है, कब वो अवशोषित कर लेती है? ये है जब काली और कठोर होती है, ठीक है, तो वह ज़्यादा गर्म हो जाती है क्योंकि वो ज़्यादा गर्मी को अवशोषित कर लेती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिंथेटिक डिटर्जेंट, सिंथेटिक डिटर्जेंट किसके द्वारा बनाया जाता है? सिंथेटिक डिटर्जेंट आपका बनाया जाता है sodium salt of benzene sulphonic अम्ल के द्वारा। क्वेश्चन नंबर बी, इसका ऑप्शन जो बी है वो सही है। क्वेश्चन नंबर पचास है आपका, अधिकेंद्र शब्द किस से संबंधित है? अधिकेंद्र शब्द किस से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर पचास है आपका, ऑप्शन है भूकंप, वलन फोल्डिंग, फॉल्टिंग या पृथ्वी की आंतरिक। तो आप इसमें से ऑप्शन बताइए कौन सा सही है। ऑप्शन ए आपका सही है, भूकंप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में सामाजिक न्याय के उद्देश्य का स्पष्टीकरण कहाँ है? जो सामाजिक न्याय का जो स्पष्टीकरण दिया गया है, ठीक है, वो कहाँ पर है? 51 में आपका है, प्रस्तावना में सामाजिक न्याय का उद्देश्य का स्पष्टीकरण दिया गया है। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा गीत किसके द्वारा लिखा गया है? सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा अशफाकुल्ला खान ने लिखा था या साहिर लुधियानवी ने लिखा है, मोहम्मद इकबाल ने लिखा है, रामप्रसाद बिस्मिल ने? ये लिखा था आपका मोहम्मद इकबाल ने। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? क्वेश्चन नंबर 53 आपका कौन सा धर्मनिरपेक्ष जो शब्द जोड़ा गया था वो कौन से संशोधन के द्वारा? वो जोड़ा गया था आपका बयालीसवां संशोधन। बयालीसवें संशोधन को मिनी संविधान संशोधन, मिनी संविधान भी बोला जाता है। 54 निम्न में से कौन परिस्थितिकी तंत्र में दिशाहीन प्रवाह को दर्शाती है? परिस्थितिकी तंत्र है जो दिशाहीन प्रवाह को दर्शाती है। 54 में ऑप्शन आपका बी ऊर्जा।
फिफ्टी फाइव में निम्न में से किसने सभी तीन राउंड ऑफ़ टेबल में भाग लिया? जो राउंड टेबल हुई थी, मीटिंग हुई थी राउंड टेबल मीटिंग, उसमें किसने भाग लिया था? तीनों टेबल, तीनों मीटिंग टेबल हुई थी राउंड टेबल मीटिंग, उसमें तीनों में किसने भाग लिया था? ये लिया था आपका बी आर अंबेडकर ने, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने। पूर्ण रोजगार की स्थिति स्थिति कहाँ कब संभव है? जहाँ अनैच्छिक बेरोजगारी हो, जहाँ जहाँ स्वैच्छिक बेरोजगारी न हो, जहाँ अनैच्छिक बेरोजगारी न हो या अनैच्छिक बी है अनैच्छिक बेरोजगारी हो, या जहाँ स्वैच्छिक बेरोजगारी हो। तो पूर्ण रोजगार की स्थिति कब और कहाँ पर संभव है कि सभी को रोजगार मिल जाए? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स ये है जहाँ पर स्वैच्छिक बेरोजगारी न हो, ठीक है, जहाँ पर स्वैच्छिक बेरोजगारी ना हो वहाँ पर पूर्ण रोजगार संभव हो सकता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, एक फ्यूज तार बनी होती है, जो एक फ्यूज तार जो होती है बल्ब में या जो आप देखते हो, फ्यूज तार जो बनी होती है वो किसकी बनी होती है? ठीक है, फ्यूज तार आपकी बनी होती है, आप बताइए, टीन और लेड की मिश्र धातु से, टीन और लेड से मिलकर के फ्यूज तार को बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी सूक्ष्म जीवों में से कौन सबसे अनुकूलित और बहुमुखी है? 58 में सभी सूक्ष्म जीवों में से कौन सबसे अनुकूलनीय और बहुमुखी है? 58 का जो है आपका वो है वायरस। वायरस सबसे अनुकूलीय है और बहुमुखी भी है। 59 का तो आज का टेस्ट जो है आपका कंप्लीट होने को है। फिफ्टी, फिफ्टी नाइन के क्वेश्चन में हम आ चुके हैं, तो आपने अभी तक शेयर नहीं किया है वीडियो को तो आप वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए आपको कैसा लगा। और भी हम अभी हाल फिलहाल में जो hssc द्वारा एग्ज़ाम लिए गए हैं उन सभी के वीडियो लेके आने वाले हैं, लगभग आपके एक हज़ार क्वेश्चन का, एक हज़ार क्वेश्चन के जो अभी हाल फिलहाल में हुए हैं उन सभी का वीडियो आपको ले लेके आने वाले हैं जस्ट ही, तो आप इनको वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 59 का, भारत का सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा बांध जो है आपका ऊंचा बांध भाखड़ा या ऊंचा भाखड़ा बांध आना था, कहाँ पर बना हुआ है? 59 में यह आपका सतलुज नदी पर। नेक्स्ट है, सिकंदर और पोरस की सेना ने किस नदी के विपरीत डेरा लगाया था? तो आप देखिए सिकंदर की ये बीच में नदी थी, ठीक है, एक तरफ सिकंदर की सेना ने डेरा लगाया हुआ था, दूसरी तरफ पोरस की सेना ने डेरा लगाया हुआ था, बीच में केवल नदी थी, ठीक है, और ये दोनों सेनाएं आमने सामने थी। तो कौन सी नदी थी जिसके सामने दोनों सेनाओं ने डेरा लगा रखा था?
ये आपकी थी झेलम नदी। झेलम नदी के आमने सामने जो है दोनों ओर सिकंदर और पोरस की सेना ने डेरा लगा रखा था। तो आज का टेस्ट आपका कंप्लीट होता है सिक्सटी क्वेश्चन का। बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ठीक है, रिपीटेड क्वेश्चन थे मोस्टली। और आपको यदि वीडियो लाइक पसंद आई है तो आप लाइक ज़रूर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू साथियों।